तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विपल राजब्रोहित और स्वागत है विपल एजूकेशन चैनल पर दोस्तों प्री बीएस्टी सी और पी टी टी रीट सी टेट और अधर एक्जाम के अंदर इंडियन हिस्ट्री के कुश्ण पूछ ज़ता है ज्यक्ता अगर बीएस्टी आपको इंडियन हिस्ट्री के वीडियो जरू मिलेंगे तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिंदू सबीता कि जो मैंनमें स्टल है परमुक्स तरह उनका पूरा डीटेल के साथ पढ़ाऊंगा तो वीडियो को स्किप बिलकुल भी मत करना तो चलिए दोस्तों शुरू करते उसका नाम हडपा हडपा जो है इसकी खोज 1921 में किके थी और इसके खोज करता थी दैयाराम साहने जिन्होंने उत्खन किया था उनका 1922 से 25 और इसके स्थिती बताएं तो यह वरतमान में तो पाकिस्तान का पंजाब प्रांत है उसके माउंटाग रिजल की रावी नेदी क के तड़ पर है अगर इसकी डिटेल्स की बात करेएं जहां पर छे अनानगार कांसे खलाने के एक पातर मिला था नगन पूस का धर्क मिला था लेखा यह सरवाजिक महरी में दे थी यहां साम हुई कब्रगा आर 37 मिले थे और महरों पर एक सिंग वाले बिना कुबड वाले भी यहां मिला था दूसरा जो स्थलेव वह है मौंझो दुड़ू जिसे नखलिस्तान भी कहते हैं इसकी खोऊज होती उन्नीस सुबाइस में आरडी बेनरजी राकलदास बेनरजी ने इसके खोज की थी और ये पाकिस्तन के सिंद परांद के सक्राना जिरे के सिंद उनरजी के तटपर है मौन जो दोलगा साब्दी का अर्थ है मृतकों का टिला यहां से बहुत बड़ा सनानगार, विशाल अनगार, विशाल सभाववन, नर्त के कांसी मूर्थी और शित्रपल में ये भी सबसे बड़ा है उसके बाद है सूत कौंड गोर जो कि इसके खोज उनरजी स्थेश में होती यह औरिल स्थेश ने खोज किती, यह बरतमान में बलुचिस्तान, दसक नदी के दरट पर है और यहां पर सिंदुन नगर, दुर्ग, बंदरगा के पता लगा था और यहां के लोग जो है बेबिलों से व्यापार करते थे यहां पर मन के बनाने का कारका ना मिला था, मोहरे बनाने का थ्यार भी मिले थे और लिपस्टिक के सक्षे भी यहां पर मिलते है काली बंगा जो है जिसकी खोज उन्य सिकाउन में होई थी अमलानंद गोसने उसके बाद एक सट उन्य तर में वीविलाल और वीके थापर ने इसकी खोज की थी यहां विस्व में सबसे पहले जुत्ते वी खेट के प्रमान मिले थे एक साथ दो फ़सल बोने के साक्षे भी यहीं पर पराप्त होते हैं पिर रंगपुर की बात करें तो यह 53 चोपन में स आ राव ने खोज की थी गुजराज के एमदबाद में है यहां पर पूरे सिंदु सबिदा के लोग निवास करते थे इसके बार कोट दीजी जो हैं त्रेपन में खोज भी थी और यह सिंदु परांत में हैं और यहां पर पत्थर के बानागर मिले थे रोपड की बात करें तो यह पंजाब में है और त्रेपन में यह गदध तस्रवाबाद में इसकी खोज की थी यहां पर तामबे के एक लहड़े मिली है और मानव के साथ कुट्टि अपनाने के सक्षे मिलते हैं लोथल जो के 1977 में कक्षा 11 की पुस्तक जो है एनिशारटी की उसके नुसार ऐसा राव ने इसकी खोज की थी चोपन में और एमदाबाद की गुजरात में यह मिला है और यहां एक गोदिवाड़ा यानि डॉर क्याड़ के प्रमान मिले हैं इसके अलबा अलंगिमपुर 58 में खोज भी थी मेरट उत्तर प्रदेश में हैं मर्द भाड़ों पर मोर की यहां खोजाई मिलती है अगले की हम बात करें तो सूर्प केटडा जो की कच्छ भुज में हैं और 64 में जग्पती जोसीनिस की खोज की थी यहां गोड़े की अस्तियां मिली है बनवाली जो है 74 में खोज भी थी आरसी बिस्ट ने हिसार हार्याना में यहां पर जो है एक मिट्टी का बना एक छोटा खिलोना हाल की रूप में बराउत होता दौलिवरा की बात करें तो 68 में जेपी जोसीनिस की खोज की थी गुजराद की कच्छ में हैं और यहां पर तीन खंडों में दुर्ग विवा जित में लाता यहां सरवतम जल प्रबंदन भी हुआ है इसके बात के बालकोट की बात करें तो यह जो है त्रेशर चंतर में है और यह कराटी की निकट है और यहां कच्छी इमारती कच्छी मिट्टी की बने थी अलही दिनों की बात करें डबलो एस फर्म से यहाँ पर कोई खास नहीं है राका गेड़ी जो जिंद जिला हर्याना में है यहाँ पर भी यह सिंदू सब्यता का सबसे बड़ास तल्दा मालवान गुजरात में इसके बार रोजिदी भी है जो की राजगोट गुजरात में मिटातल भीवानी में संगोल लुदियाना में मांडा जम्मु किस्मेर में और दायमबाद एहमाद अगर में तो दोस्तों यह थे सिंदू सब्यता के वह परमुक्स तल लगा और अगर आप कमेंट में कहोगे कि इंडियन हिस्ट्री पर अगला वीडियो चाहिए तभी आपको मैं वीडियो बनाऊंगा अनिता मैं वीडियो इंडियन हिस्ट्री पर अगला वीडियो नहीं लेकर हूँगा क्योंकि अगर आपको पसंद नहीं आए तो फिर क्या काम की बात है तो यह इता वीडियो दोस्तों वीडियो करता हूँ समाप्त आप सभी को मिलूँगा मैं अगले वीडियो में तब तक के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा देना और घंटी के निसान को जरूर दबा देना लाइक कर देना धन्यवाद दोस्तों